प्रश्न ग्यारह, निम्नांकित में कौन त्रिक पाइथागोरीय नहीं है? तो प्रश्न ग्यारह का पहला है तीन चार पाँच। तो त्रिक मतलब क्या हुआ, तीन संख्या यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, तो इसको त्रिक कहते हैं। अब ये पाइथागोरीय है कि नहीं ये कैसे जा कैसे पता करेंगे, तो इसके लिए पहले तीनों का वर्ग को यहाँ पे लिखेंगे। देखिए तो तीन का वर्ग क्या होता है नौ, चार का वर्ग होता है सोलह, पाँच का वर्ग होता है पच्चीस। तीनों का वर्ग लिख लिए, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह और पाँच का वर्ग पच्चीस। अब क्या करेंगे, पहला संख्या और दूसरा संख्या का वर्ग को जोड़ेंगे, तो तीन का वर्ग और चार का वर्ग को जोड़ेंगे, तो तीन का वर्ग जोड़ चार का वर्ग बराबर कितना आ जाएगा, तीन का वर्ग है नौ, चार का वर्ग है सोलह, सोलह नौ क्या आता है पच्चीस, सोलह नौ कितना आता है पच्चीस। तो पच्चीस देखिए पाँच का वर्ग भी पच्चीस है, यानी पच्चीस किसका वर्ग है, पाँच का वर्ग है, तो लिख देंगे बराबर पाँच का वर्ग, ठीक है। तो तीन का वर्ग और चार का वर्ग का योगफल कितना आ गया, पाँच का वर्ग। तो इसका मतलब तीन चार पाँच क्या है, एक पाइथागोरीय त्रिक है, क्योंकि पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग का योगफल तीसरे संख्या के वर्ग के बराबर आया है, तो तीन चार पाँच एक पाइथागोरीय त्रिक है। तो लिखेंगे अतः तीन का वर्ग जोड़ चार का वर्ग बराबर पाँच का वर्ग, यानी तीन का वर्ग और चार का वर्ग का योगफल किसके बराबर है, पाँच का वर्ग के बराबर है। तो लिखेंगे अतः तीन चार पाँच एक पाइथागोरीय त्रिक है। तो तीन चार पाँच क्या है, एक पाइथागोरीय त्रिक है।
दूसरा छः आठ दस, तो छः आठ दस पाइथागोरीय त्रिक है कि नहीं ये ज्ञात करना है। तो पहले क्या करेंगे, तीनों संख्याओं का वर्ग निकालेंगे। तो छः का वर्ग होता है छत्तीस, आठ का वर्ग होता है आठ गुना आठ चौंसठ, और दस का वर्ग होता है दस गुना दस सौ। ठीक है, तीनों का वर्ग निकाल लिए। अब पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग को जोड़ेंगे तो छः का वर्ग और आठ का वर्ग को जोड़ देंगे। तो छः का वर्ग है छत्तीस, आठ का वर्ग है चौंसठ, तो छत्तीस चौंसठ कितना होगा सौ। तो देखिए सौ किसका वर्ग है, दस का वर्ग है, तो सौ किसका वर्ग है, दस का वर्ग है। ठीक है, यानी पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग का योगफल तीसरे संख्या के वर्ग के बराबर है। तो छः का वर्ग जोड़ आठ का वर्ग बराबर कितना आ गया, दस का वर्ग। तो ये इसको कहते हैं पाइथागोरीय त्रिक। ठीक है, तो छः का वर्ग और आठ का वर्ग को जोड़ने पे कितना आ गया, दस का वर्ग, सौ आ गया है। देखिए तो लिखेंगे अतः छः का वर्ग जोड़ आठ का वर्ग बराबर दस का वर्ग। तो लिखेंगे अतः छः कौमा आठ कौमा दस यानी छः आठ दस एक पाइथागोरीय त्रिक है। तो छः आठ दस क्या है, एक पाइथागोरीय त्रिक है। तीसरा एक दो तीन, तो एक दो तीन ये पाइथागोरीय त्रिक है कि नहीं इसको ज्ञात करना है। तो पहले तीनों का वर्ग निकाल लेंगे। तो एक का वर्ग, एक का वर्ग क्या होता है, एक होता है, एक गुना एक। तो तीनों का वर्ग पहले लिख लेंगे। तो एक का वर्ग यानी एक गुना एक, एक होता है। दो का वर्ग यानी दो गुना दो क्या होता है, चार। तीन का वर्ग यानी तीन गुना तीन होता है नौ। ठीक है, तीनों का वर्ग लिख लिए। अब एक का वर्ग और दो का वर्ग, यानी पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग को जोड़ेंगे तो कितना आएगा? तो एक का वर्ग एक, दो का वर्ग चार, तो चार एक पाँच आया। ठीक है, तो एक का वर्ग और दो का वर्ग को जोड़ने पे कितना आ गया? पाँच, जो कि तीन के वर्ग के बराबर नहीं है, क्योंकि तीन का वर्ग कितना है? नौ है, तो नौ और पाँच बराबर नहीं है, यानी एक का वर्ग और दो का वर्ग का योगफल तीन के वर्ग के बराबर नहीं है। इसका मतलब एक दो तीन क्या है? एक पाइथागोरीय त्रिक नहीं है, क्योंकि पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग का योगफल तीसरे संख्या के वर्ग के बराबर नहीं आया है। इसका मतलब ये पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। तो बराबर नहीं है, इस उसको इस तरह से लिखते हैं। देखिए बराबर करके इसको काट देते हैं तो ये हो गया बराबर नहीं है। तो लिखेंगे अतः तो एक का वर्ग जोड़ दो का वर्ग बराबर तीन का वर्ग नहीं है, यानी एक का वर्ग और दो का वर्ग को जोड़ेंगे तो तीन का वर्ग नहीं होगा। ठीक है, इसलिए एक दो तीन क्या है? पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। तो लिख देंगे अतः एक दो तीन एक पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। तो एक दो तीन क्या है? एक पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। चौथा, पाँच बारह तेरह, तो इसमें भी तीनों संख्याओं का वर्ग पहले निकालेंगे। तो पाँच का वर्ग होता है पच्चीस, पाँच गुना पाँच पच्चीस। बारह का वर्ग होता है बारह गुना बारह एक सौ चौवालीस, और तेरह का वर्ग यानी तेरह गुना तेरह, तेरह तिया उनचालीस, तेरह तीन सोलह यानी एक सौ उनहत्तर। तेरह का वर्ग क्या होता है? तेरह गुना तेरह एक सौ उनहत्तर। तो तीनों का वर्ग निकाल लिए। अब पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग को जोड़ेंगे तो पाँच का वर्ग पच्चीस, बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस, तो पच्चीस और एक सौ चौवालीस कितना होगा?
एक सौ उनहत्तर। तो देखिए एक सौ उनहत्तर किसका वर्ग है, तेरह का वर्ग है, यानी यहाँ पे लिख देंगे बराबर तेरह का वर्ग। तो पाँच का वर्ग और बारह का वर्ग को जोड़ने पे कितना आ गया, तेरह का वर्ग। पाँच का वर्ग और बारह का वर्ग बराबर आ गया तेरह का वर्ग। ठीक है, तो पहला संख्या का वर्ग और दूसरा संख्या का वर्ग का योगफल तीसरे संख्या के वर्ग के बराबर आ गया है। इसका मतलब पाँच, बारह और तेरह क्या है, पाइथागोरीय त्रिक है। तो लिखेंगे अतः पाँच का वर्ग जोड़ बारह का वर्ग बराबर तेरह का वर्ग। तो पाँच का वर्ग और बारह का वर्ग का योगफल किसके बराबर है, तेरह का वर्ग के बराबर है। तो लिखेंगे अतः पाँच, बारह, तेरह एक पाइथागोरीय त्रिक है। तो पाँच, बारह, तेरह क्या है, एक पाइथागोरीय त्रिक है। तो इसमें क्या पूछ रहा था कि निम्नलिखित में कौन त्रिक पाइथागोरीय नहीं है, तो इसका उत्तर हम लिख देंगे। तो इसका उत्तर में क्या हो जाएगा, तीसरा। तीसरा देखिए पाइथागोरीय त्रिक नहीं था, एक दो तीन जो है, यानी तीसरा में कौन था, एक दो और तीन, ये क्या है, पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। तो लिखेंगे पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। तो इसका उत्तर होगा तीसरा, क्योंकि पूछ रहा था कि निम्नलिखित में कौन त्रिक पाइथागोरीय नहीं है, तो इसका उत्तर कौन आएगा, ये तीसरा। तीसरा क्या है, पाइथागोरीय त्रिक नहीं है। तो इस तरह से इस प्रश्न को हल करेंगे।